हेलो दियो आश्रोंट्स बेलकम बैक ओन माई यूट्यूब चल बचो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं MP Board का सामजी बिग्यान कच्छा 10 जी हाँ कच्छा 10 भी का सामजी बिग्यान जिसका चेप्टर नमबर 3 हम पढ़ रहे हैं चेप्टर नमबर 3 पहले वीडियो मनें पढ़ा कि ओद्योग क्या है आज हम पढ़ेंगे भारती आर्थिववस्ता में ओद्योगों का यहाँ पर क्रसी लिखा है ओद्योगों का क्या महत्वाई यह समझाईए तो चलिए बहुत ही महत्वण कोशन है एक्जाम में कई बार आ चुका है तो देख में बहुत ज़्यादा बस्तू का निर्मांड किया जाता था जो चो चोटे चो कारीगर थे वह बस्तू का बहुत havia जादा दर्याद करते थे उनकी जो मांगती है वो विदेशों बहुत ज़ादा थी तो हम क्या है विदेशों में उन बस्तरों और आभुष्णों क्या करते है निर्यात करते है लेकिन फिर क्या हुआ उसके बदा अठारीव सतावदी के मत यूरोप में हुई ओद्धों के करांती के करण तो क्या हुआ धारीव सतावदी में यूरोप में ओद्धों करांती का मतलब यह है बच्चों कि यूरोप में बहुत ज़्यादा मसीनों का अनिम्राल हुआ बहुत ज़्यादा आभिश्कार होने लगे नई नई चीजों को लेकर तो उससे क्या हुआ जो छोटे-छोटे कारी गड़ थे उनकी जगे अब मसीनों ने लिली यानि कि जो बस्त्र पहले लोग हाथों से बनाते थे वो कपड़े अब लोग किस से बनाएंगे मसीनों से बनाने लगे उससे क्या हुआ कि हाथों को कपड़ों की जो बना देते उनमें इतनी ज़्यादा सफाई नहीं थी कंप्यार टू जो मसीनों से बना थे मसीनों की जो कपड़े बन देते उसमें बहुत ज़्यादा सफाई थी इस कारण क्या हुआ जो भी हाथ की चोटी चोटी उद्योग थी वो सब क्या हो गए नस्ट हो गए और इस कारण जो भारती कुटी उद्योग धन्दे थे वो पूरी तरीकी से नस्ट हो गए फिर क्या हुआ लोग बिरोजगार हो गए क्योंकि बिदेश्वा में जो बस्त्रो कौन से होगे है क्रशी प्रदान होगी आज की लेट इस वा आपने सुना का बहुत भारत बिलकुल भी करशी प्रदान देश नहीं था बहुत बहुत ज्यादा निर्माण होता था यानि एक गॉद्द्यों की क्राष्ट था लेकिन यूरोप में जो नए नया आविश्कार हू और भारत क्या है ये क्रसी प्रधान देश बन गया तो आईए बात करते हैं उसके बाद क्या हुआ उसके बाद सुनता प्राप्ति के बाद या जादी के बाद आर्थी के विकास के लिए ओद्यों को विकास किया बलशक्ता का नोपके गया क्योंकि सरकार को ये समझ में आ गया था कि बिना ओद्यों विकास के किसी भी देश की प्रगती या फिर तरक्की नहीं हो सकती तो उन्होंने कहा हमें ओद्यों का विकास करना चाहिए उसके बाद 1950 में राष्टी योजना आयोकिस था अपना 1921 में फंच पर सी योजना शुरूई पंच पर सी होजना क्या है पांच परस की योजना हैं लक्ष बनाई कुछ tus टार्गेट बनाए कि इतनी साल में हमा उद्योगों में इतना benefit चाहिए इतना हमारा उद्योग बहुत ज़्यादा होना चाहिए उससे क्या होगा लोगों लोगों को रोजगार मिलेगा तो पंचवर्सी यूजना के माध्यम से भारत के उद्योग विकास के लिए 94 निर्दार्द किये गए जिससे क कैई लाब प्राप्त हुए चलो उनके बारें बात करते हैं तो देखूए पहला जो लाप है वो क्या हुआ उद्योगों की विकास से उत्पादनों ब्रद्ध हुई आपको पता है उद्योग का जो विकास होता होता है हाग से कितने बहुत ही कम प्रोडक्ट का प्रोड़क्ट मनाई जा सकते हैं, लेकिन मसीनों से क्या है, बहुत ज़्यादा बस्टों का निर्मार्ट किया जा सकते हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा quantity होगी, तभी तो हम उसकी पूर्ती कर सकते हैं, नहीं तो हम अपनी यहीं पर पूर्ती नहीं कर पाएंगे, तो क्या तो गरेबी होते हैं प्रतिव्यक्त ही जतनी ज़्दा होती है तो बहुत अच्छी आये जादा होगी देश की उन्टी उतनी जादा होगी दूसरी बात करते हैं दूसरा पॉइंट है यहाँ ने भीन्होंद पता है राष्टी आए में ब्रद्यूई आपको बता है जब प्रतिव्यक्ति आए बढ़ती हो उत्पादन बहुत ज्यादा होता है तो राष्टी आए में भी क्या है ब्रद्यूई सरकार को बहुत ज्यादा टैक्स मिने लगा उससे क्या है सरकार की क्या है और अच्छी गुडबत् सीने आगे उसे क्रसी छेत्र में और उज्यादा तरक्य हुई खनिज परिभेंट इनको भी क्या लाब मिला इनका तो उद्ध्यों क्या है बहुत ज्यादा महत्पूर्ण है हैं भारती अर्थवश्था के लिए तो आई होप आपको यह कोश्चन समझ में आ गया होगा बहुत झाल